अभीरा ने प्रिग्नेंसी का संच बताई पूरे प्रवदार फैमिली को लेकिन छुपाया दिक्स वाली बात जहां पर डॉक्टर करेगी दाधी साह के सामने बड़ा खुला सा दाधी साह को फोन करके बताएगी तो दाधी साह के उड़ेंगे हो दाधी साह का बदलेगा दिकायत कर रही होती है वही पर अभी आभीरा बियोह सोजाती है और अभीरा जब चाहत तो अर्मान अभीरा को अस्पताल लेकर जाता है और जहां पर अभीरा को गूड नीज मिलते हुए नजर आता है अब यहां पर अभीरा को गूड नीज तो मिलता है जहां पर अभी बहुत ही जादा जहां पर अभीरा बहुत ही जादा एक्साइट होती है और बताते हैं कि मैं पहले अपने अर्मान को बताऊंगी और पूरे फैमली को बताऊंगी अब यहाँ पर अभीरा एक्साइटेड होकर पूरे फैमली को बताने के लिए चलती है लेकिन यहाँ पर डॉक्टर रोख देती है और बताती है कि तुम्हारे प्रेगनेंसी तो सच में है लेकिन अभीरा तुम्हारे pregnancy में बहुत बड़ा complication है यहाँ पर अभीरा को बोल देती है कि इसे तुम इसमें तुम्हारी जान भी जा सकती है तुम अपने pregnancy को टरिमिनेंट कर दो अब यहाँ पर अभीरा को बहुत ही ज़्यादा सॉक्ट हो जाती है और जहाँ पर अभीरा की तरफ खुशी होती है लेकिन दूसरी तरफ न्यू सुन कर बहुत ही जादा बड़ा सादमा में चली जाती है वही पर अर्मान आ करके देखता हुआ अभीरा को मुझ पर जो चेहरा कुछ अलग ही दिख रहा होता है तो वहाँ पर अभीरा से पुश्टा नजर आता है लेकिन यहाँ अभीरा अर्मान को बताते हुए नजर आने वाली है कि वह प्रेगनेंट है लेकिन यहाँ पर अर्मान से सच छुपाते हुए नजर आने वाली है कि उसकी प्रिगनेंसी में कम्प्लिकेशन है अब यहाँ पर देखना काफी ज़्यादा दिल्चस्प होने वाला है जब वहाँ पर अर्वान पूरे फैमली के सामने जी हाँ दोस्तों बता दे अब पूरी फैमली जसमें मनाता हुए नजर आने वाला है अभीरा की प्रिगनेंसी को लेकर जहां पर मने सा और चाचा जी गुस्से में होते हैं लेकिन यहाँ पर अभीरा की प्रिगनेंसी को लेकर हर कोई खुश हुआ नजर आता है लेकिन वहीं पर आने वाले अपकमेंट एस्टी सोर्ड में सभी देखेंगे जहाँ पर दादी साह को डॉक्टर फोन करके अभीरा के प्रेगनेंसी कम्प्लिकेशन के बारे में बताती हुई नजर आएगी क्योंकि डॉक्टर अभीरा के पुदार हाउस यानि फैमिली डॉक्टर है और वह सच नहीं छुपा सकती क्योंकि वहाँ पर अगर कुछ भी होता है तो डॉक्टर पर ब्लेम आएगा यहाँ पर दादी साह ने छुपाने के लिए नहीं अब यहाँ पर डॉक्टर सीधा दादी साह को कॉल करती नजर आने वाली है और अभीरा के प्रेगनेंसी कम्प्लिकेशन के बारे में सच बताने वाली है जहां पर दादी साह यह सारी चीज़े सुनकर सोग होते हुए नजर आने वाली है वहीं पर दादी साह बड़ा फैसला लेते हुए नजर आने वाली है जी हां दोस्तों बता दे यहां पर दादी साह अभीरा पर गुसा करते हुए नजर आएगी इतना बड़ा बात चुपा कर क्यों रखी है सभी के खुशी के लिए अपनी जान जोखिन में डालेगी क्या लड़की इस तरह से बोलते हुए नजर आने वाली है दादी साह इसके बाद अभीरा को फिर गुसा होकर देखते हुए नजर आएगी अब अभीरा के लिए दादी साह बहुत ही बहुत ही बड़ी बात बोल दी अभीरा की जान यहां पर देखना काफी इंट्रेस्टिंग होगा कि अभीरा क्या करती है काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंग होगा फिलहाल आप सभी को क्या लगता है अपना राय कमेंट सेक्शन में जरूर बता देजिएगा क्या आप सभी को अभी मन्नु और अभीर की इंट्री होने वाली है जी हां दोस्तों ऐसा ही कुछ हो सका है फिलहाल आप सभी को क्या चाहते हैं ऐसा होना चाहिए या नहीं कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं और इस अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडि लोगो लाइक करते हैं